नमस्कार, मैं Balapir Electronic यूट्यूब चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, आज हमारे पास एक लोकल कंपनी का टीवी है, लोकल टीवी है और यह आइकॉनिक कंपनी का टीवी है। इसमें चाइना मॉडल का किट लगा हुआ है। स्टार्ट करके दिखाते हैं कि इस टीवी में दिक्कत क्या है। देखिए, ये टीवी स्टार्ट हो गया और आप स्क्रीन अब देख लीजिए, आपको हम दिक्कत बताते हैं। ये दोस्तों देखिए, इस टीवी में एक बाएं से दाएं केवल लाइन आ रहा है और इस टीवी में पिक्चर वगैरह कुछ भी नहीं आ रहा है और साउंड मेरा ओके है। जब ए भी कोड लगाते हैं डी टी एच तो साउंड आता है पर पिक्चर नहीं आता है, क्योंकि मेरा टीवी का स्क्रीन पर एक बाएं से दाएं लाइन है। तो इसी को आज हम बनाएंगे। तो सबसे पहले हम टीवी को बंद करते हैं और टीवी के पीछे चलते हैं और टीवी को हम खोलते हैं। दोस्तों, हमने टीवी को खोल दिया है और टीवी के पीछे आ गए हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें जानना यह ज़रूरी है कि यह जो फॉल्ट आया था वह किस जगह से आया था। तो दोस्तों, वर्टिकल सेक्शन और हॉरिजॉन्टल सेक्शन, यह है आपका ई एस टी पार्ट जो है, यह है हॉरिजॉन्टल सेक्शन। और ये देखिए, यहाँ पर जो आईसी लगा हुआ है, इस आईसी को हम वर्टिकल सेक्शन कहते हैं। इसमें यह कंडेंसर है और कुछ इसका पार्ट्स है। तो दोस्तों, वर्टिकल सेक्शन का काम है पिक्चर को ऊपर से नीचे की ओर फैलाना और हॉरिजॉन्टल सेक्शन का काम है पिक्चर को बाएं से दाएं की ओर फैलाना। तो मेरा पिक्चर जो है बाएं से दाएं की ओर फैल रहा है, तो मेरा प्रॉब्लम वर्टिकल सेक्शन में है, क्योंकि पिक्चर ऊपर से नीचे की ओर नहीं फैल रहा है। जब ऊपर से नीचे की ओर फैल जाएगा तो यह टीवी का स्क्रीन पूरी तरह ठीक हो जाएगा। तो चलिए हम वर्टिकल सेक्शन को चेक करेंगे। तो यहाँ पर मेरा वर्टिकल सेक्शन है, तो हम चलिए इसको पिन को कुछ किट के जो पिन है उसको कुछ छटका देते हैं और किट उलट देते हैं और उसके बाद हम देखते हैं आईसी का वोल्टेज चेक करके। ये यह है मेरा वर्टिकल सेक्शन के आईसी, इसका हम वोल्टेज पहले सबसे पहले चेक करेंगे और उसके बाद आपको आईसी चेक करने का मैं एक और विधि बताऊंगा जिसके द्वारा आप सर्टिफाई हो जाइएगा कि आईसी मेरा सही है कि गलत है। तो चलिए हम मीटर को डीसी मोड में सेट कर देते हैं और ये पावर सप्लाई है, तो मेरा 110 वोल्ट की सप्लाई सही है और यह वर्टिकल सेक्शन को सप्लाई जाता है, तो यह भी सप्लाई मेरा 26 वोल्ट सही है, 24 वोल्ट, 25 वोल्ट, 26 वोल्ट यही सप्लाई निकलता है, तो यह भी सप्लाई मेरा सही है। फिर नीचे देखेंगे, यह आईसी के लिए सप्लाई निकलता है, यह भी ठीक है, 11 वोल्ट। यहाँ पर देख लेंगे, यह है साउंड सेक्शन की सप्लाई, यह भी ठीक है। तो दोस्तों, मेरे सप्लाई में किसी प्रकार का कोई फॉल्ट नहीं है। तो ये देखिए, यहाँ से यहाँ एक जैक लगा है, तो सप्लाई मेरा यहाँ गया और यहाँ आया और ये प्रिंट द्वारा यहाँ और इस प्रिंट से होकर सप्लाई मेरा यहाँ आया है और यह है मेरा आईसी का 2 नंबर पिन, सप्लाई पिन।
तो दो नंबर मेरा सप्लाई पिन है और एक नंबर पे आईसी सिस्टम आईसी से ब्लैंकिंग पल्स आता है वर्टिकल के लिए, जो आईसी को इस वर्टिकल सेक्शन को आईसी को ऑपरेट करता है। तो यहाँ भी से मेरा सप्लाई तीन वोल्ट के करीब ठीक है। और यह है मेरा ये तीन नंबर पिन पर देख लीजिए, इस पर भी सप्लाई हल्का रहता है। चलिए यह देखिए सप्लाई इसका नॉर्मल रहता है हल्का। अब हम इसमें आगे देखेंगे, यह जो पिन है एक दो तीन और यह चार नंबर पिन जो है ग्राउंड रहता है, अर्थ रहता है। और ये पाँच नंबर पे सप्लाई दस से ग्यारह वोल्ट, यह भी सही है। और यहाँ पर मेरा जो सप्लाई है छः नंबर पे, इस पर थोड़ा सा सप्लाई आपको कम रहेगा। देखिए जो दो नंबर पे जितना सप्लाई आता है उससे एक वोल्ट यहाँ सप्लाई छः नंबर पे कम रहता है, क्योंकि यहाँ दो नंबर से एक डायोड लगाया है और डायोड के माध्यम से आपको सप्लाई छः नंबर पर गया है, इसलिए एक वोल्ट की सप्लाई यहाँ ड्रॉप होता है, डाउन रहता है। तो यह सप्लाई भी मेरा सही है। और आपको यह देखिए सात नंबर पिन, तो सात नंबर पिन पे भी मेरा सप्लाई सही है। यानी यह जो आईसी है मेरा वर्टिकल सेक्शन का आईसी, इस पर वोल्टेज मेरा सही बता रहे हैं, केवल इस पर थोड़ा सा हल्का वोल्टेज कम है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो मेरा सप्लाई बिल्कुल सही है। तो अब एक और विधि बताते हैं आईसी चेक करने का आपको। इस आईसी पर थोड़ा सा इस उंगली में हम पानी भिंगा कर, पानी से भिंगा लेंगे हल्का, और ऐसे ऐसे फेरेंगे तो स्क्रीन पर ऊपर से नीचे की ओर मेरा लाइनिंग आना चाहिए। अगर लाइनिंग आएगा तो आईसी सही होगा। तो चलिए आपको हम स्क्रीन दिखाते हैं और हम उंगली फेरते हैं यहाँ पर। ये देखिए, अब आपको हम नीचे, ये देखिए हम उंगली भी को भिंगा लिए हैं और इस पर हम उंगली फेरेंगे और आपको स्क्रीन दिखाएंगे। ये देखिए मेरा सब स्क्रीन जो है ऊपर से नीचे की ओर बम कर रहा है, फैल रहा है। तो मेरा जो खराबी है वह आईसी में नहीं है, तो वर्टिकल सेक्शन में कहीं और फॉल्ट है, तो वह दिखाते हैं आपको कि फॉल्ट है कहाँ। दोस्तों वर्टिकल सेक्शन का एक वर्टिकल ऑसिलेटर सेक्शन होता है जो यहाँ पर होता है और साउंड सेक्शन से थोड़ा सा ऊपर, और यहाँ पर छब्बीस पचपन नंबर का दो ठो
ट्रांजिस्टर लगा हुआ है।
तो इस ट्रांजिस्टर को हम चेक करेंगे और ये देखिए यहाँ पर पाँच वोल्ट की सप्लाई निकलता है आईसी के लिए, जो आईसी को ऑपरेट करता है, आईसी पर जाकर मिलता है और ट्यूनर पे सप्लाई यहाँ पाँच वोल्ट की सप्लाई आता है। यह सप्लाई देखेंगे मेरा बन रहा है कि नहीं, और इस पर सप्लाई में हम पूरी तरह चेक कर लेते हैं कि सप्लाई मेरा सही है कि यह छब्बीस पचपन एक ट्रांजिस्टर है और एक ट्रांजिस्टर यह छब्बीस पचपन है। यह जब दोनों ट्रांजिस्टर पर सप्लाई मेरा सही होगा तो मेरा वर्टिकल सेक्शन ओके हो जाएगा। मेरा जो है टीवी का पे जो बाएं से दाएं दाएं लाइन आ रहा है वह ठीक हो जाएगा। तो यहाँ पर सप्लाई पूर्णतः ठीक होना चाहिए, तब अगर यहाँ पर सप्लाई कोई ना कोई गड़बड़ होगा। तो चलिए हम मीटर को रख दिए हैं और आपको अब सप्लाई चेक करके दिखा देते हैं कि कितना सप्लाई यहाँ आता है। यह देखिए हमारा यहाँ पर सप्लाई है, आठ वोल्ट यह सप्लाई सही है। यहाँ पर ग्यारह बारह वोल्ट की सप्लाई आएगा, यह ठीक है। यहाँ पर भी देख लीजिए, यह भी ठीक है। और यहाँ का जो सप्लाई रहता है आठ वोल्ट, वही सप्लाई दूसरे ट्रांजिस्टर के पिन पर जाता है। तो यह देखिए मेरा सप्लाई यहाँ ड्रॉप कर रहा है, एक वोल्ट हो जा रहा है। यहाँ पर ग्यारह वोल्ट यह ठीक है और यह पाँच वोल्ट की सप्लाई मेरा नहीं बन रहा है। दोस्तों इस पर पाँच वोल्ट की सप्लाई आना चाहिए, जो सप्लाई मेरा नहीं आ रहा है। तो मेरा खराबी वर्टिकल सेक्शन ऑसिलेटर कॉइल में है। तो हम इस ट्रांजिस्टर, ये ट्रांजिस्टर पे मेरा सप्लाई सही है, इस ट्रांजिस्टर को हम निकाल कर चेक कर लेते हैं कि इस ट्रांजिस्टर सही है कि गलत। यह ट्रांजिस्टर दोस्तों ज़रूर ख़राब हुआ होगा। तो चलिए हम इस ट्रांजिस्टर को बाहर निकालते हैं और देखते हैं। तो इसको हम दोस्तों बाहर निकाल लेते हैं सब ट्रांजिस्टर को, और बाहर निकालने के बाद आपको चेक करेंगे। ये देखिए हमने बाहर निकाल लिया है। यह है छब्बीस पचपन ट्रांजिस्टर। इसको हम चेक करेंगे कंटिन्यूटी से। दोस्तों हम इस मल्टीमीटर से चेक करेंगे क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक मल्टीमीटर का कंटिन्यूटी ख़राब हो गया है। तो ये देखिए हम ट्रांजिस्टर को चेक कर लेते हैं। यह ट्रांजिस्टर में किसी प्रकार का कोई फॉल्ट होगा या कोई दोष होगा। ये देखिए एक साइड से, केवल एक के साइड से बताना चाहिए। ये देखिए बता रहा है और इस पर हल्का बता रहा है, यानी यह ट्रांजिस्टर जो है शॉर्ट हो गया है दोस्तों। अब हम मीटर का प्रोड जो है उलट कर भी चेक कर लेंगे दोनों साइड से। ये देख लीजिए दोस्तों, यह दोनों साइड से कंटिन्यूटी बता रहा है। तो यह ट्रांजिस्टर जो है दोस्तों शॉर्ट है, केवल एक साइड से ही कंटिन्यूटी बताना चाहिए। चलिए इस ट्रांजिस्टर को हम हटा देते हैं और आपको यह छब्बीस पचपन जो है मेरे पास न्यू ट्रांजिस्टर है नया, इसको हम चेक करके आपको दिखा देते हैं। ये देखिए एक साइड से यह नहीं बता रहा है, आपको अच्छी तरह दिखाते हैं। ये देखिए एक साइड से यह नहीं बता रहा है। अब मीटर का प्रोड हम उलट के देख लेंगे, एक साइड से यह बताना चाहिए कंटिन्यूटी। यह देखिए यह एक साइड से कंटिन्यूटी बता रहा है और दूसरे साइड से यह नहीं बता रहा है। तो यह ट्रांजिस्टर नया वाला जो है मेरा सही है। तो चलिए अब हम इसको किट में लगाते हैं और पाँच वोल्ट की सप्लाई देखते हैं कि मेरा पाँच वोल्ट की सप्लाई बनता है कि नहीं बनता है। चलिए दोस्तों इसको हम किट में बैठाते हैं। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटी बटन को टच कर नोटिफिकेशन को ऑल कर लीजिए ताकि ऐसे टेक्निकल वीडियो हम हमेशा लाते रहता हूं, आप देख सकें। चलिए अब इसको हम सोल्डिंग कर देते हैं और किसी प्रकार से हमसे कोई भूल चूक हो तो क्षमा करेंगे। और दोस्तों किसी प्रकार के आपके कोई मन में सवाल हो तो आप कमेंट करें, हम उसका जवाब देने के आपको प्रयास करेंगे।
दोस्तों, हमने इस छब्बीस पचपन ट्रांजिस्टर को यहाँ पर लगा दिए हैं और सेट कर दिए हैं। अब आपको टीवी को हम ऑन करके देखते हैं कि मेरा जो फॉल्ट था, बीमारी था, वह ठीक हुआ कि नहीं। तो सबसे पहले आपको वोल्टेज चेक करा देते हैं। यहाँ पर जो मेरा वोल्टेज आ रहा था पाँच वोल्ट की सप्लाई, यह सप्लाई मेरा आया कि नहीं। दोस्तों यह देखिए, यह सप्लाई मेरा बन गया है, सप्लाई मेरा ओके हो गया, इस पर भी सप्लाई आ गया है और यह पाँच वोल्ट की सप्लाई आ गया है। और यह देखिए प्रिंट द्वारा यह जैक लगा के यहाँ गया और आईसी को जाता है और ट्यूनर पे यहाँ पर सप्लाई आता है पाँच वोल्ट। ठीक है, तो अब चलिए आपको स्क्रीन दिखा देते हैं। यह देखिए स्क्रीन, स्क्रीन मेरा टीवी का स्क्रीन फुल हो गया है। अब किसी प्रकार के कोई दिक्कत इस टीवी में नहीं है। दोस्तों, कभी कदाल यह ऐसा फॉल्ट आता है जो वर्टिकल सेक्शन का ऑसिलेटर में दिक्कत आता है, अन्यथा ज़्यादातर वर्टिकल सेक्शन में ही, मेन वर्टिकल सेक्शन में ही खराबी आते रहता है और यह आईसी जल जाता है और आई सिस्टम आईसी से जो ब्लैंकिंग पल्स आईसी को आता है यह नहीं आता है, अनेकों प्रकार के। तो दोस्तों हमने इसको अब पूरी तरह बना दिया है, ठीक हो गया है यह टीवी। तो दोस्तों धन्यवाद दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए।